46 साल की हुई मलाइका अरोडा जाने कैसे शुरू हुई थी अरबाज संग लव स्टोरी बलेवुड एक ट्रेस मलाइका अरोडा आज 46 साल की हो गई है उनका जन्म महराश्ट्र के थाने में 23 अगस्त 1973 को हुआ था बहुत कम लोग ये बात जानते हैं कि जब मलाइका 11 साल की थी उसी वक्त उनके माता पिता कत्तलात हो गया था मलाइका और उनकी छोटी वेहन अमरिता मा के साथ चेमबूर में शिफ्ट हो गए थे मलाइका अरोडा ने अपने करियर टीवी चानल एमर टीवी में बद और वीजे शुरू किया था लेकिन मलाइका सुर्खियों में तवाई जब शारूख खान के साथ ट्रेन की छत पर वो छे अच्छिया करती नजर आई शारूख संग मलाइका का आइटम नंबर फिल्म दिल से मिठा जो साल 1999 में रिलीज हुई थी रिपोर्ट के मुताबिक मलाइका और अर्बाज की मुलाकात 1993 में एक कौफी एड शूट के दोरान हुई थी इस शूट के साथ ही अर्बाज और मलाइका की दोस्ती हुई और धीरे धीरे दोनों करीब आने लगे इसके बाद 1998 में दोनों ने शादी कर ली एक इंटर्व्यू में मलाइका ने कहा था मुझे और अर्बाज को एक ही वक्त पर एक दूसरे से प्यार हुआ था अर्बाज ने मुझे प्रपोज तक नहीं किया था लेकिन मैंने पहले कहा था कि हमें शादी कर लेनी चाहिए पांच साल डेटिंग के बाद दोनों ने फिर शादी कर ली उन्होंने 12 दिसंबर 1998 को हमारी शादी हुई और 2002 में मैंने बेटे अर्हान को जन्म दिया बता दें कि मलाईका अर्बाज से 6 साल छोटी है रिपोर्ट के मताबिक अर्बाज खान को 60 लगाने की आदब थी और तब तक वो 3 करोड रुपे भी हार चुके थे ऐसे में इस आदब के चलते ही अर्बाज और मलाईका के बीच दूरी आने लगी जिसके बाद 2017 में मलाईका ने अर्बाज से तलाक ले लिया तलाक होने के बाद से बेटा मलाईका के साथ रहता है जबकि अर्बाज को से मिलने जुलने की अनुमती है बता दें कि मलाईका अरोडा हाल फिलहाल में अर्जुन कपूर के साथ रिलेशनशिप को लेकर सुर्खियों में है हाला कि दोनों में से किसी ने भी इसकी पुष्टी नहीं की है लेकिन सीधे टोर पर इनकार भी नहीं किया है